Welcome back guys to our YouTube channel Digital Tyari. मेरा नाम है चेतन पारिक। RS Aggarwal की इंग्लिश वाली बुक सॉल्व कर रहे थे, उसमें अपना चैप्टर चल रहा है परसेंटेज वाला, उसी को कंटिन्यू करते हैं। पार्ट नंबर 20 की शुरुआत अपन करने जा रहे हैं। 19 पार्ट अब तक आ चुके हैं। देखते हैं क्या कह रहा है इस वीडियो का पहला सवाल। A merchant invests a certain sum and his annual gain percent is 25%. If at the end of the third year his capital was 10,000 rupees, then the amount invested by him is equal to. हर साल 25% उसको गेन हो रहा है, ठीक है। अगर तीन साल के बाद उसको टोटल मिलाकर दस हजार रुपए मिले, सारा का सारा प्रॉफिट इकट्ठा करके दस हजार रुपए मिले, तो क्वेश्चन आपको पूछ रहा है कि इनिशियली उसने कितना रुपया इन्वेस्ट किया था। खूब सारे सवाल अपन ने इसी टाइप के लास्ट वीडियो के अंदर किए थे। वहां पे मैंने बताया था कि जो फ्रैक्शन है उसको आप रेशियो के फॉर्म में लिखोगे, कितनी बार लिखोगे जितनी साल का गैप है। तो यहाँ पे 25% को सबसे पहले तो फ्रैक्शन में देखें तो कितना लिखते हैं अपन, वन बाई फोर लिखते हैं। एक अगर इंक्रीज हो रहा है इसका मतलब चार से कितना हुआ यहाँ पे, ये पांच हुआ। टोटल तीन साल की बात चल रही है, इसका मतलब चार से पांच मैं तीन बार लिखूंगा, चार से पांच एक बार यहाँ पे और लिख दूंगा, ठीक है। ये तो है तीन साल बाद की बात, तीन साल बाद की बात। और ये है जब आपने पैसा इन्वेस्ट किया था, जब इस आदमी ने पैसा इन्वेस्ट किया था, तो चार इंटू चार इंटू चार कितने हो गए, सिक्सटी फोर हो गए। और पांच इंटू पांच इंटू पांच कितने हो गए, वन ट्वेंटी फाइव हो गए। वन ट्वेंटी फाइव यूनिट्स की एक्चुअल वैल्यू जो है वो अपन को कितनी दे रखी है, दस हजार रुपए दे रखी है। तो आपको पूछा है कि जब आपने पैसा इन्वेस्ट किया था उस समय रुपया कितना था, यानी सिक्सटी फोर यूनिट्स की वैल्यू पूछी है। तो दस हजार के अंदर एक सौ पच्चीस का डिवाइड लगा देंगे तो एक यूनिट की वैल्यू मिल गई। सिक्सटी फोर यूनिट्स की वैल्यू अगर मुझे चाहिए तो यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, सिक्सटी फोर से मल्टीप्लाई करवा देता हूँ, ठीक है। इस चीज को सॉल्व करना है यहाँ पे, तो पच्चीस से काटने पर पांच मिल रहा है, पच्चीस से काटने पर यहाँ पे कितना मिल रहा है मुझे, चार सौ मिल रहा है। एक बार और काट देते हैं, यहाँ पे मुझे कितना मिल रहा है, एट्टी मिल रहा है, ठीक है। अब इसको मल्टीप्लाई करा देते हैं, आठ इंटू चौसठ कितना हो जाएगा, पाँच सौ बारह होता है। तो पाँच हजार एक सौ बीस ऑप्शन ए इस क्वेश्चन में अपना करेक्ट आंसर हो गया। क्लियर है। चलते हैं अगले सवाल की ओर। Next question, the population of a town is this. If it had been increasing at ten percent per annum, its population six years ago was. दस साल पहले उसकी पॉपुलेशन कितनी थी अगर हर साल दस परसेंट इंक्रीज हो रही है। छह साल पहले पॉपुलेशन कितनी थी ये आपको फाइंड करना है। देखो दस परसेंट इंक्रीज हो रही है, इसका मतलब कितना हो रहा है, दस से ग्यारह हो रहा है। और छह साल की बात हो रही है, इसका मतलब दस से ग्यारह, दस से ग्यारह, इस तरीके से टोटल कितनी बार लिखेंगे अपन यहाँ पे, छह बार लिखेंगे क्योंकि छह साल की बात हो रही है। कैलकुलेटिव सवाल जरूर है, ठीक है। ये कह रहा है छह साल पहले पॉपुलेशन ऑफ अ टाउन, मतलब प्रेजेंट पॉपुलेशन अगर इतनी है तो छह साल पहले पॉपुलेशन कितनी थी। मतलब इन सबको जब आप मल्टीप्लाई कर रहे हो, इन सबको जब आप मल्टीप्लाई कर रहे हो तो कितना है, देखो ग्यारह की पावर छह है टोटल, और ये कितना है, दस की पावर छह है टोटल। तो ये जो ग्यारह की पावर छह है उसकी एक्चुअल वैल्यू कितनी दे रखी है, इतनी दे रखी है। ग्यारह की पावर छह एक्चुअल में इतना ही होता है, एक्चुअल में इतना ही होता है। जब आप ग्यारह की पावर छह को सॉल्व करोगे तो इतना ही होता है। यानी एक्चुअल पॉपुलेशन जो है छह साल पहले वो भी कितनी होगी, दस की पावर छह, दस की पावर छह यानी कितना, एक के पीछे छह जीरो, ऑप्शन ए। सिंपल सा सवाल था। आगे बढ़ते हैं।
The value of a machine depreciates at the rate of 12% per annum. It was purchased 3 years ago. If its present value is this, what was the purchase price of the machine? बिल्कुल सेम सवाल है, अभी अपन ने जो लास्ट सवाल किया था, तो आई होप ये सवाल आप खुद ही कर लेंगे। इसको सॉल्व करेंगे, इसका जो भी आंसर है आप मुझे कमेंट बॉक्स के अंदर लिख के बताएंगे। अगले सवाल की ओर चलते हैं। अगला सवाल क्या है, the value of a fixed asset depreciates at the rate of 10% of the value at the beginning of each year. मतलब हर साल 10% डिक्रीज हो रही है किसी एसेट की value. If the value of the asset 2 years ago was 12,000 rupees more than the value of asset 1 year ago, then find the present value of the asset given that the asset was bought 2 years ago. दो साल पहले अगर उस एसेट को खरीदा गया था और ये 12,000 का एक डिफरेंस भी दे रखा है, तो आपको पूछा है कि प्रेजेंट वर्थ कितनी है उस एसेट की, ये आपको फाइंड करना है। ठीक है, सबसे पहले तो देख लेते हैं इंक्रीज कितना हो रहा है, 10% से डिप्रिशिएट हो रहा है, सॉरी कम हो रहा है 10% से। तो यहाँ पे मैं क्या लिखूंगा, 10 से 9 और 10 से 9 दो बार। ठीक है, लेकिन जब अपन 10 से 9 10 से 9 एक के नीचे एक लिखेंगे तो उससे होगा क्या कि आपको यहाँ पे तो मिल जाएगा 100, यहाँ पे मिल जाएगा 81। ये 100 होता है जो दो साल पहले था और ये जो 81 है वो दो साल बाद अब यानी प्रेजेंट में है। तो बीच में जो एक साल की बात हुई वो तो यहाँ पे कहीं पे आया ही नहीं, इसलिए इसको, इस सवाल को मैं यहाँ पे एक के नीचे एक करके नहीं करके मैं क्या कर रहा हूँ, इसको स्प्लिट करके करता हूँ 10 से 9 और यहाँ पे भी मैं क्या करता हूँ 10 से 9, इस तरीके से इसको सॉल्व करते हैं। तो ये क्या होगा, दो साल पहले की बात हो गई, 2 इयर्स अगो। ये कितना हो जाएगा, एक साल बाद की बात हो जाएगी, उसकी एक साल बाद यानी अब से एक साल पहले, और ये क्या हो गया प्रेजेंट यानी अब की बात होगी। तीन स्टेप के अंदर बांट दिया। अब इस रेशियो को कैसे सॉल्व करना है, तो अपन ने खूब सारे सवाल किए हैं। नौ इंटू दस कितना हो गया 90, ये 9 से 90 कैसा आया, इंटू दस करने पर तो इसको भी इंटू दस कर देंगे 100 हो गया। और ये 10 से 90 कैसा आया, इंटू 9 करने पर तो इसको भी इंटू 9 कर देते हैं, कितना हो गया 81। मतलब दो साल पहले जो चीज 100 थी 10% डिक्रीज हो गई, एक साल बाद 90 हो गई, और उसके एक साल बाद वो और 10% डिक्रीज हुई और कितनी बन गई 81 बन गई। सवाल के अंदर क्या दे रहा है, if the value of the asset 2 years ago was 12,000 more than the value of the asset 1 year ago। मतलब एक साल पहले जो एसेट की वैल्यू थी और दो साल पहले जो एसेट की वैल्यू थी उन दोनों के बीच में डिफरेंस आपको दे रखा है 12,000। यहाँ पे ये वाला जो डिफरेंस दे रखा है ये आपको कितना दे रखा है 12,000 है। यहाँ पे डिफरेंस 10 है लेकिन एक्चुअल में डिफरेंस कितना है 12,000 का है। यहाँ पे आपने 10 को किससे मल्टीप्लाई किया, 1200 से मल्टीप्लाई किया, तब आपको जाके ये चीज मिली। तो आपको जो भी पूछा उसको 12 से मल्टीप्लाई कर देते हैं। सवाल के अंदर अपन को पूछा है कि प्रेजेंट वर्थ कितनी है, प्रेजेंट वैल्यू कितनी है, तो यहाँ पे इस 81 को मैं 1200 से मल्टीप्लाई करवा दूंगा। 81 को 1200 से मल्टीप्लाई कर देंगे तो पीछे कितना आ जाएगा डबल जीरो, बारह यहाँ पे आ गया वन, सॉरी टू और कैरी चला गया 1, और 96 और 1 कितना हो गया 97, यानी 97,200 रुपीज। ऑप्शन डी इस क्वेश्चन में अपना करेक्ट आंसर हो गया। क्लियर है, सिंपल सा क्वेश्चन था। चलते हैं अगले सवाल की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, A tree increases annually by one by eight of its height, मतलब हर साल वो अपनी हाइट का वन बाई एट यूनिट्स इंक्रीज हो जाती है, ठीक है। हमेशा क्या होता है कि आपको परसेंटेज दे रखा होता है, इस बार आपको फ्रैक्शन ही दे रखा है। आगे क्या है, by how much will it increase after two and half years if it stands today eight metre high. मतलब अगर वो प्रेजेंट में आठ मीटर ऊंची है ट्री तो ढाई साल के बाद में कितनी होगी आपको फाइंड करना है। एक चीज क्लियर है कि एक बटा आठ से वो हर साल इंक्रीज हो रही है, मतलब जो आठ थी वो एक साल बाद कितनी हो गई नौ, और फिर से आठ से क्या कर दूंगा नौ। देखो यहाँ पे ढाई साल की बात हो रही है तो ढाई साल में दो साल तो पूरे पूरे हैं, इसलिए मैंने आठ से नौ आठ से नौ पूरा पूरा दो बार लिख दिया। उसके बाद आधा साल और है, तो आधा साल और को कैसे लिखेंगे, देखो बारह महीने की जब बात करते हो तो हाइट इंक्रीज होती है वन बाई एट, तो छह महीने की बात करोगे तो हाइट कितनी इंक्रीज होगी, तो वन बाई एट, ये ट्वेल्व जो इधर डिवाइड में आ जाएगा और ये जो सिक्स है वो इधर मल्टीप्लाई में आ जाएगा, ठीक है। तो ये छह से इसको काटते हो तो दो कितना मिल रहा है, ये देखो वन बाई सिक्सटीन मिल रहा है। यानी बारह महीने में अगर वन बाई एट के हिसाब से इंक्रीज हो रहा है तो छह महीने में कितना इंक्रीज होगा, वन बाई सिक्सटीन के हिसाब से इंक्रीज होगा। यहाँ पे कैसे आया ये, यहाँ पे मैंने सॉल्व कर दिया। तो सिक्सटीन के ऊपर अगर वन इंक्रीज हो रहा है मतलब सिक्सटीन की चीज कितनी बन गई मेरे पास यहाँ पे सेवनटीन बन गई, ठीक है। इस चीज को सॉल्व करना है, आठ इंटू आठ इंटू सोलह कितना हो गया, यहाँ पे लिख देता हूँ आठ इंटू आठ इंटू सोलह, और ये कितना है नौ इंटू नौ इंटू सत्रह। ये कह रहा है प्रेजेंट में अगर आठ मीटर है तो ढाई साल बाद कितना होगा, यानी इसकी वैल्यू आपको दे रखी है आठ, तो यहाँ से एक यूनिट की वैल्यू कितनी आ जाएगी, एक यूनिट की वैल्यू आ जाएगी एट डिवाइड में ये पूरा आठ इंटू आठ इंटू सोलह। आपको किसकी वैल्यू निकालनी है, नौ इंटू नौ इंटू सत्रह की, इंटू नौ इंटू नौ और इंटू सत्रह, इसकी वैल्यू मुझे फाइंड करनी है। तो देखो यहाँ पे क्या हो गया, आठ से ही आठ तो पूरा पूरा कट गया। उसके बाद इसको सॉल्व करना है। अब इसको कैलकुलेशन आपको थोड़ा ध्यान से देख के करना पड़ेगा क्योंकि सारे के सारे नज़दीक में है और यहाँ पे भी वैल्यू जो है सारी की सारी पॉइंट्स के अंदर आ रही है, तो इसको मल्टीप्लाई करवा लेते हैं। देखो यहाँ पे नौ इंटू नौ कितना हो रहा है, एट्टी वन हो रहा है, ठीक है, एट्टी वन हो रहा है। और एट्टी वन सत्रह से जब मैं मल्टीप्लाई करूंगा यहाँ पे सत्रह, यहाँ पे आ जाएगा वन, ठीक है, और यहाँ पे कितना हो जाएगा एक सौ बीस और सोलह, एक सौ बीस और सोलह कितने, एक सौ छत्तीस और एक, एक सौ सैंतीस, इन दोनों का मल्टीप्लाई करने पर कितना मिल गया एट्टी वन और सत्रह का तेरह सौ सतहत्तर। डिवाइड मुझे करना है एट इंटू सिक्सटीन से, इसको डिवाइड ध्यान से करेंगे। यहाँ पे देखो सबसे पहले मैं एट से डिवाइड करता हूँ तो एक बार में पूरा पूरा जा रहा है, पाँच अगर आगे चला गया तो छप्पन तक सात बार में पूरा पूरा जा रहा है, अगर एक आगे चला गया तो दो बार में पूरा पूरा जा रहा है, उसके बाद पॉइंट एक करके कुछ ऐसा मिल रहा है। अगेन इसको जब मैं काटता हूँ यहाँ पे तो एक बार में पूरा पूरा जा रहा है सोलह तक, एक आगे चला गया देखो डिवाइड जा नहीं रहा है, डिवाइड जा नहीं रहा है, इसका मतलब यहाँ पे एक पॉइंट लगेगा और दस पॉइंट करके केवल एक ही ऑप्शन है अपने पास, ऑप्शन ए। तो इस क्वेश्चन में अपना आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन ए। एक्चुअल जो सॉल्यूशन है, एक्चुअल जो ये कैलकुलेशन आप पूरी वैल्यू इसको डिवाइड करके निकाल लें, दस करके केवल एक ही है, इसलिए मैंने डायरेक्टली ए को ही टिक लगा दिया। क्लियर है। अगले सवाल की ओर चलते हैं। अगला सवाल क्या है?
The population of a town is this, it is it it decreases by 8% in the first year and increases 5% in the second year. What will be the population of the town at the end of 2 years? Simple सा सवाल है, आई होप ये सवाल आप कर लेंगे। चलते हैं अगले सवाल की ओर। खूब सारे क्वेश्चन किए हैं अपन ने ऐसे। अगला सवाल क्या है, Ashish started a business with an annual initial investment of 5 lakh rupees. In the first year he incurred a loss of 4%. However, during the second year he earned a profit of 5%, which in the third year rose to 10%. Calculate his net profit for the entire period of 3 years. मतलब तीन साल तक के लिए उसने क्या किया, पांच लाख रुपए इन्वेस्ट करके रखे थे। पहले साल उसको क्या हुआ, जो पैसे लगाए थे उसके ऊपर चार परसेंट का लॉस हो गया, और उसके बाद अगले ही साल क्या हो गया, अगले ही साल जब वो गया तो उसको पांच परसेंट का प्रॉफिट हो गया, और अगले साल उसको दस परसेंट का प्रॉफिट हो गया। तो क्या करेंगे, इसको मैं डायरेक्ट आपको शॉर्ट तरीके से बताता हूँ। देखो चार परसेंट यानी एक बटा पच्चीस, यानी पच्चीस की चीज कितनी हो गई, चौबीस हो गई। लॉस हो रहा है इसलिए मैं यहाँ पे कम करके लिख रहा हूँ। अगली साल कितना हुआ, पांच परसेंट प्रॉफिट हुआ। पांच परसेंट को अपन एक बटा बीस लिखते हैं, प्रॉफिट हो रहा है इसलिए मैं यहाँ पे क्या लिख दूंगा, बीस से इक्कीस लिख दूंगा। और अगले साल प्रॉफिट दस परसेंट की तरफ पहुंच गया, दस परसेंट को फ्रैक्शन में अपन क्या लिखते हैं, वन बाई टेन लिखते हैं, यानी यहाँ पे मैं क्या लिख दूंगा, दस से ग्यारह लिख दूंगा। ठीक है, अब इस चीज को सॉल्व करना है। देखो इन दोनों को मल्टीप्लाई करते हैं, पच्चीस इंटू दो कितना हो गया, पचास, और यहाँ पे पीछे दो जीरो है तो दो जीरो लगा देते हैं, और इनको भी मल्टीप्लाई करना है तो चौबीस और इक्कीस सौ मल्टीप्लाई करते हैं, यहाँ पे आ रहा है चार, यहाँ पे आ गया दो, चौबीस इंटू दो अड़तालीस और दो कितना हो गया पचास, और इसको फर्दर ग्यारह से जब मैं मल्टीप्लाई करता हूँ कितना मिल रहा है, चार, यहाँ पे आ गया चार और ये आ गया पचपन। ठीक है, तो क्वेश्चन पूछ रहा है कैलकुलेट हिज नेट प्रॉफिट। ये पांच हजार की वैल्यू एक्चुअल में कितनी दे रखी है, पांच लाख दे रखी है। तो पांच हजार से पांच लाख आया कैसे, जब आपने उसको सौ से मल्टीप्लाई किया। तो यहाँ पे जो प्रॉफिट हो रहा है पांच सौ चौवालीस का, इसको भी आप क्या कर दोगे, सौ से मल्टीप्लाई कर दोगे तो वो कितना हो जाएंगे, fifty four thousand four hundred rupees, यानी ऑप्शन बी इस क्वेश्चन में अपना करेक्ट आंसर हो गया। क्लियर है, अगले सवाल की ओर चलते हैं। अगला सवाल क्या है, the present value of an optical instrument is twenty thousand rupees. If its value will depreciate 5% in the first year and 4% in the second year and 2% in the third year, what will be its value after 3 year? बिल्कुल सेम सवाल है जो अभी अपन ने लास्ट सवाल किया था, बिल्कुल उसी टाइप का सवाल है। तो फिर से मैं आपके लिए छोड़ता हूँ, ये स्किप जो जो क्वेश्चन मैं कर रहा हूँ वो आपको जरूर करना है। यहाँ पे क्वेश्चन लगभग 400 के लगभग सवाल है इस चैप्टर के अंदर, इसलिए मुझे स्किप कर करके ही इनको सॉल्व करना पड़ेगा। अगर कोई सवाल सेम टाइप का होता है तो ही मैं स्किप कर रहा हूँ, वो आपको जरूर करना है। अगला सवाल क्या है, देखो 302 नंबर वाला, the population of a variety of tiny birds in a experimental field increased by 10% in the first year, increased by 8% in the second year, but decreased by 10% in the third year. If the present number of bushes in the experimental field is 26, uh, 26,730, then the number of bushes in the beginning was. Simple सा सवाल है, तीन स्टेप के अंदर हो रहा है। देखो पहले साल 10% इंक्रीज हो रहा है, मतलब 10 से 11 हो रहा है।
उसके बाद आठ परसेंट इंक्रीज हो रहा है। देखो आठ परसेंट को फ्रैक्शन में क्या लिखते हो, आठ बट्टा हंड्रेड, यानी कितना दो बट्टा पच्चीस, यानी कितना हो रहा है यहाँ पे देखो पच्चीस से सत्ताईस हो रहा है। और अगले ही साल कितना दस परसेंट से डिक्रीज हो रहा है, दस परसेंट से डिक्रीज हो रहा है, इसका मतलब दस से कितना हो रहा है, नौ हो रहा है, दस से कितना हो रहा है, नौ हो रहा है। ठीक है, इन सबको सॉल्व करना है यहाँ पे, तो इन सबको मल्टीप्लाई करते हैं, कितना मिल गया मुझे पच्चीस सौ मिल गया। और इसको जब मल्टीप्लाई करते हैं देखो सत्ताईस और ग्यारह को मल्टीप्लाई करते हैं, यहाँ पे कितना आ गया सत्ताईस और दो कितना हो गया ट्वेंटी नाइन, और इंटू नाइन जब मैं करता हूँ तो कितना मिल रहा है यहाँ पे थ्री सिक्स आ गया, एट्टी वन और सिक्स कितना हो गया एट्टी सेवन, यहाँ पे आ गया एट, और एटीन और एट कितना हो गया ट्वेंटी सिक्स। ठीक है, ये कह रहा है कि प्रेजेंट में अगर इतने हैं तो बिगिनिंग में कितने थे, देखो प्रेजेंट में एक्चुअल में इतने ही है, इतने नहीं है, यहाँ कितने हैं छब्बीस हजार सात सौ तीस है, इंटू दस करके लिखा गया है। तो आपको दो साल पहले का पूछा है तो तीन साल पहले का पूछा है तो इसको दस से गुणा कर देंगे, कितना हो जाएगा ये पच्चीस हजार हो जाएगा। तो पच्चीस हजार हो जाएगा, ऑप्शन ए इस क्वेश्चन में अपना करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्लियर है? तो फिलहाल इस वीडियो के अंदर गाइस इतना ही रखते हैं, आगे आने वाले सवालों को अपन अपकमिंग पार्ट्स के अंदर सॉल्व करेंगे। Thank you.